खरगोन जिले के भीकनगांव सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में पदस्थ अंठावन वर्षीय वार्ड बॉय सुल्तान पिता सत्तार की आज रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आने से नगर में सनसनी फैल गई है। वार्ड बॉय खेड़ापति हनुमान मंदिर गली में दो मंजिल मकान में रहता है। खबर मिलते ही स्थानीय प्रशासनिक अधिकारी मौके पर पहुँचे हैं और पूरे क्षेत्र को सैनिटाइज कर सील कर दिया गया है। बीएमओ प्रतिभा बर्बा ने बताया, खांसी और बुखार के लक्षण थे। तेरह अप्रैल की रात आठ बजे उसे खरगोन रेफर किया गया था। वार्ड बॉय के अलावा घर के सोलह सदस्य रह रहे थे, जिनकी जाँच की गई है। वार्ड बॉय की पत्नी के सैंपल लेकर भेज दिए गए हैं, रिपोर्ट आना बाकी है। थाना प्रभारी संतोष सिसोदिया ने बताया कि पूरे क्षेत्र को सैनिटाइज किया जा रहा है तो यहाँ के 24 घरों में रहने वाले एक लोगों की जाँच स्वास्थ्य विभाग ने की। दो टीमों ने जाँच की है। राहत की खबर है कि एक लोगों में संक्रमण के कोई लक्षण नहीं है। नगर के वार्ड क्रमांक छः आठ नौ में आवाजाही पूर्ण रूप से बंद कर दी है।
वार्ड बॉय जो है उसको सर्दी खांसी जैसी हुई मतलब ड्यूटी पर था और जैसी ही सर्दी खांसी हुई बुखार वगैरह आया उसको हमने चेक किया हमारे ड्यूटी डॉक्टर ने तो उसको हमने तुरंत उसी समय रेफ़र कर दिया था खरगोन के लिए एक सौ आठ।
उनकी कोई ट्रेवल हिस्ट्री निकल कर आ रही है क्या ये लास्ट टाइम किन किन के संपर्क में?
नहीं हम लोगों ने पूछा था उनसे पर उन्होंने चूँकि ट्रैवल हिस्ट्री का हमें मना कर दिया था हम लोगों को लेकिन उनके सिम्टम जैसे रेस्पिरेशन से दिक्कत हुई ब्रीदिंग में दिक्कत हुई सेचुरेशन कम कम आया और फीवर हाई ग्रेड था उनको तो इसलिए मैंने हम लोगों ने ड्यूटी डॉक्टर ने और मैंने उनको इमीडिएट रेफ़र किया एक सौ आठ से।
खबरें खबरें आ रही हैं कि तेरह तारीख तक वो ड्यूटी पर थे, आप लोगों से भी संपर्क में थे तो अब स्वास्थ्य विभाग किस प्रकार के आगे कदम उठाएगा?
हाँ। हाँ। तो हम जितने डॉक्टर और सिस्टर वगैरह जो संपर्क में थे चूँकि अभी तक कोई लक्षण नहीं आया लेकिन हमने सभी को अलग से क्वारंटाइन यहीं स्टाफ में ही कर दिया है कैंपस के अंदर।
ये सुल्तान पिता सत्तार वार्ड बाई के पद पर सीएससी भीकनगांव में पदस्थ था। जिनको ऐसे लक्षण दिखे थे तो बीएमओ साहब ने उनके सैंपल लेके भेजा था, जिसकी जाँच रिपोर्ट आज आई है और जिसमें उनको पॉजिटिव बताया गया है। उसी को लेकर वो इस क्षेत्र को कंटेनमेंट एरिया घोषित करते हुए उसमें राजस्व विभाग की टीम और बीएमओ की टीम वगैरह कर उसको पूरा पैक कर रहे हैं, आने जाने वाले रास्तों को बंद कर रहे हैं।
सर, जिले के आठ नगर पालिका नगर पंचायत में कर्फ्यू लगा हुआ है, लेकिन कई बार देखने में आ रहा है कि लोग कर्फ्यू का उल्लंघन कर रहे हैं। किस तरह की कार्रवाई की जा रही है उन लोगों?
उनमें जो भी कर्फ्यू का उल्लंघन करता है उनके विरुद्ध आदेश की अवहेलना का एक सौ अट्ठासी की कार्रवाई की जा रही है।
सर, जिस एरिया में कोरोना पॉजिटिव आया वहाँ पे पुलिस प्रशासन की किस प्रकार की तैयारी?
उसमें पुलिस रहेगी और वहाँ पर आने जाने के लिए रोक रहेगी।